जय माता दी दोस्तों, माता रानी का आगमन हो चुका है, नवरात्रि प्रारंभ हो चुकी है 7 अक्टूबर से और इस बार माता रानी डोली पर सवार होकर हम भक्तों के घर आ रही हैं। तो दोस्तों, माता रानी का दरबार सजाना चाहिए, माता रानी के लिए आसन तैयार करना चाहिए। इससे माँ रानी प्रसन्न होती हैं, अपने भक्तों की सदैव रक्षा करती हैं, माता रानी सभी का कल्याण करती हैं। तो दोस्तों, माँ रानी की चौकी हमें कैसे सजानी है, माता रानी को आसन कैसे देना है और माता का पूजन हमें कैसे करना चाहिए, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सभी चीजें शेयर करेंगे। तो वीडियो पर आप इन तक बने रहें जिससे संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो सके। और दोस्तों, यदि आप हमारे पहली बार आए हैं चैनल पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए, माता रानी का चौकी हम कैसे सजाते हैं आपको दिखाते हैं। ये देखिए, माँ अम्बे का दरबार लग चुका है और ये हमने यहाँ पे एक लकड़ी की चौकी ली है और उसके ऊपर लाल कपड़ा बिछाया है। आप चाहें तो पीले कपड़े भी बिछा सकते हैं। और हम माता को अनाज का आसन देंगे। अनाज के आसन से हमारे घर में समृद्धि आती है। तो माता रानी के लिए हम एक स्वस्तिक का चिन्ह बनाएंगे। आप चाहें तो ओम का चिन्ह बना सकते हैं और अष्टदल कमल भी बनाएंगे जिसपे हम दीपक प्रज्वलित करेंगे और आप चाहें तो कलश रख सकते हैं। दोस्तों, कलश की स्थापना हमें कैसे करनी चाहिए और कलश के अंदर हमें क्या-क्या चीजें शुभता के लिए डालनी चाहिए, इसकी वीडियो मैंने आपको पहले से दी है, तो प्लीज आप उसे जरूर चेकआउट करें। कलश आप अष्टदल कमल पर भी रख सकते हैं या फिर आप साइड में भी जवारे के ऊपर कलश लगा सकते हैं। तो इस तरह से आप कलश लगाएं। तो लीजिए, ये सभी तैयारी हमारी हो चुकी है। अब पूजा की शुरुआत हम भगवान श्री गणेश का स्मरण करते हुए करेंगे। तो सबसे पहले हमारा काम है दीपक प्रज्वलित करना। दीपक की लौ को प्रणाम करें और उनका धूप, दीप, हल्दी, कुमकुम, अक्षत और पुष्प से पूजन करें। दीपक के प्रकाश में हम माता रानी का पूजन करते हैं। दीपक हमारे पूजा का साक्षी होता है और एक प्रकार से ब्राह्मण का रूप भी माना जाता है, जो कि हमारे पूजा को अच्छी तरीके से सुनते हैं, हमारी कथाओं को सुनते हैं और हमारे दीपक साक्षी बनते हैं। तो ये लीजिए, इस तरह से आपको दीपक का पूजन करना चाहिए। अब हम दोस्तों भगवान श्री गणेश की पूजा से ही पूजा की शुरुआत करेंगे। तो भगवान को पहले स्नान कराएंगे और माता रानी को भी स्नान कराएंगे। वस्त्र के रूप में हम मौली पहनाएंगे या फिर आप चुन्नी या वस्त्र जो भी आपके पास है आप ईश्वर को प्रदान करें। इस तरह से स्नान के बाद आप उनका श्रृंगार करें। हल्दी कुमकुम का टीका करें। टीका में अक्षत जरूर लगाएं, इससे हमारे पुण्यों में कभी क्षय नहीं होता है।
अक्षत चढ़ाएं भी। मूंग का भी अक्षत माँ दुर्गा के पूजन में समृद्धि के लिए चढ़ाया जाता है। इससे आपके घर में धन धान्य की कमी नहीं रहती है। माता रानी का श्रृंगार जरूर करें। सिंदूर, चूड़ी, बिंदी, आलता, मेहंदी जो भी आपके पास है, माता का श्रृंगार करना ना भूलें। अब भगवान श्री गणेश को दुर्बा अर्पित करें। दुर्बा हमेशा सिर पर चढ़ाई जाती है और उसके बाद पुष्प से श्रृंगार करें। माता रानी को हार पहनाएं, उनके चरणों में पुष्प रखें। इस तरह से विधि विधान से माता का पूजन करें। दोस्तों, अब बारी आती है भोग अर्पित करने की। तो भोग में जो भी आपके पास है, ऋतु फल है, पंचमेवा है, ये सभी चीजें आप भगवान को भोग प्रसाद लगाएं। मिठाइयाँ भी आप चढ़ा सकते हैं और घंटी बजाना ना भूलें। जब भी हम देवी देवताओं को प्रसाद अर्पित करते हैं तो घंटी बजाते हैं या फिर आप ध्वनि करें और आंखें बंद करके भगवान को आग्रह करें कि हे ईश्वर, जो कुछ भी आपका दिया हुआ है आप ही को अर्पित है, आप इसे स्वीकार करें और जल घुमाएं। इस तरह से आप दो मिनट तक अपनी आंखें बंद रखें। अब फिर आप आचमन कराएं और पूजा की शुरुआत करें। भोग के बाद मुख शुद्धि करना ना भूलें। मुख शुद्धि में आपको पान, सुपारी, लौंग, इलायची ये सभी चीजें एक साथ करके पान का बीरा आप भगवान गणेश और माँ दुर्गा को चढ़ाएं। इसके बाद दक्षिणा दें, फिर हम जल घुमाते हैं। तो ये हमारी पूजा की प्रक्रिया है। प्रतिदिन आपको भगवान को इस तरह से नवरात्रि के दिनों में माँ दुर्गा का पूजन करना चाहिए। अब इसके बाद बारी आती है प्रार्थना की। तो आपको प्रार्थना करना चाहिए, धूप दीप दिखाना चाहिए। आपके पास जो भी पाठ हो आप पाठ करें। दोस्तों, पाठ में आप माता का जो सप्तशती का पाठ है मार्कंडेय पुराण से लिया गया है, आप वह पढ़ सकते हैं, जिसमें अलग-अलग चीजें हैं। दुर्गा कवच है, अर्गला स्त्रोत का पाठ है और इस तरह से आप करें या फिर आप मंत्रों का जप कर सकते हैं। माँ दुर्गा के अनेक मंत्र हैं, जिसमें से बहुत ही प्रभावकारी कल्याणकारी मंत्र है ओम दुम दुर्गाय नमः, या फिर आप माँ दुर्गा का जो निर्वाण मंत्र है वो भी आप पढ़ सकते हैं, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। इस मंत्र का जप आप रुद्राक्ष की माला पर करें।
दोस्तों, पूजा पाठ बहुत ही शांत और बहुत ही श्रद्धा पूर्वक आपको करना चाहिए, तभी आपको देवी देवताओं का आशीर्वाद, उनका जो है स्नेह आपको प्राप्त होता है। तो इस तरह से आप माता का पूजन और पाठ करें। अब बारी आती है आरती की। तो आरती में आप कपूर की आरती करें माता रानी की। एक थाली ले लें, उसमें कुछ अक्षत और पुष्प बिखेरें और उसके बाद एक आरती प्रज्वलित करें और माँ अम्बे और भगवान गणेश की आरती करें। तो पहले आप भगवान गणेश की आरती करें, उसके बाद माता रानी की। तो भगवान गणेश की आरती आप सभी को पता है, जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा। और माँ दुर्गा की आरती है जय अम्बे गौरी मैया जय श्यामा गौरी। तो इस आरती से माँ गौरी की आरती करें। दोस्तों, आरती से हमारे पूजा में जो कुछ भी त्रुटियां रह जाती हैं, कमी रह जाती है, आरती करने से उसकी भरपाई होती है। तो इसलिए आप चाहे सूक्ष्म पूजा करें या फिर विधि विधान से षोडशोपचार विधि से पूजा कर रहे हैं, आरती करना ना भूलें। तो आपने आरती किया, अब आप भगवान को धूप दीप दिखाएं। तो ये आरती आपको शीतलीकरण करना है, उसके बाद ईश्वर को दिखाएं। फिर से एक बार आप शीतलीकरण करें, उसके बाद स्वयं आरती लें। आरती कभी खाली हाथ नहीं लेते हैं, कुछ भी आप जरूर अर्पित करके आरती लें। आप अपने पूरे परिवार को आरती दिखाएं, अपने पूरे घर में इस कपूर की आरती को घुमाएं। आरती की प्रक्रिया यहाँ पर समाप्त होती है। अब बारी आती है क्षमा प्रार्थना की। तो दोस्तों, क्षमा आपको जरूर मांगना है। जो कुछ भी आपने ये पूजन किया है, मंत्रों का जप किया है और आपने भोग प्रसाद चढ़ाया है, माता रानी इसे स्वीकार करें, इसके लिए आपको प्रार्थना करनी चाहिए। तो प्रार्थना में आप मंत्रों का भी जप कर सकते हैं और माँ से साधारण तरीके से भी आप क्षमा मांग सकते हैं। हे परमेश्वरी, मेरे द्वारा दिन रात सहस्रों अपराध होते हैं और मेरा ऐसा दोष समझकर आप मेरे उन अपराधों को कृपा करके क्षमा करें। हे परमेश्वरी, मैं आवाहन करने नहीं जानती, विसर्जन करने नहीं जानती और ना ही पूजा करने का कोई ढंग मुझे पता है। हे सुरेश्वरी, मैंने जो मंत्रहीन, क्रियाहीन, भक्तिहीन पूजन किया है वह सब आपकी दया से पूर्ण हो। हे जगदम्बिके, आप मुझ पे प्रसन्न हो और आप मेरी मनोकामनाएं पूर्ण करें। जो कुछ भी भूल से कम या अधिक बुद्धि भ्रंत होने के कारण मैंने किया है, आप मुझ पे प्रसन्न हो, वो सब क्षमा करें। हे सच्चिदानंद रूपा परमेश्वरी, जगत माता कामेश्वरी, आप प्रेम पूर्वक मेरी पूजा को स्वीकार करें और मुझ पे प्रसन्न हो। हे देवी परमेश्वरी, आप कृपा करें। तो इस तरह से आपको प्रार्थना करनी चाहिए।
और प्रार्थना के बाद आप आंख बंद करके दो मिनट तक ईश्वर का ध्यान करें। उसके बाद दोस्तों आप प्रणाम करके अपने आसन को जल डालें जमीन पृथ्वी पर और तीन बारी इंद्र देवता का नाम लें, ओम इंद्राय नमः, ओम इंद्राय नमः, ऐसा कहकर आप आसन को यथास्थान रखें और जो आपने भोग प्रसाद वहां पे लगाया है उसे लेकर अपने पूरे परिवार में वितरित करें। तो ये थी पूजा की प्रक्रिया कि नवरात्रि के दिनों में हम माता रानी को पूजन कैसे करें, आरती कैसे करें और क्षमा प्रार्थना कैसे करें। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में सब्सक्राइब जरूर करें नए वीडियोस के लिए। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। माता रानी आप सभी की मनोकामनाएं ज़रूर पूरी करेंगी। जय माता दी।